नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। Indian Institute of Technology Bombay की तरफ से एक STAFF NURSE की वैकेंसी आई हुई है। इस STAFF NURSE की वैकेंसी में क्या-क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, सैलरी क्या रहेगी, अप्लाई लिंक आपको कहाँ मिलेगा, किस तरीके से आप अप्लाई कर पाओगे और पोस्ट का नाम क्या है, इसके साथ साथ लास्ट डेट क्या रहने वाली है फॉर्म भरने की और एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जॉब प्रोफाइल क्या रहेगी आपकी, फॉर्म फीस कितनी लगने वाली, तो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और आपको किस प्रकार फॉर्म भर पाएंगे, प्रोसीजर क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा और कहां पर आपकी पोस्टिंग होगी, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिए। DSSSB की ऑलरेडी वैकेंसी आ चुकी है, उसके सिलेबस के रिगार्डिंग मैं वीडियो बना चुका हूं, कंप्लीट जानकारी दे चुका हूं, क्लासेज कहां मिलेगी वो भी मैं बता चुका हूं आपको, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, DSSSB का अगर वीडियो आप देखना चाहते हो तो यहाँ आई बटन पर जाकर या फिर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में DSSSB के सिलेबस का वीडियो मिल जाएगा, वो भी आप देख सकते हो। तो चलिए, Indian Institute of Technology Bombay यानी बॉम्बे यानी कि IIT बॉम्बे की तरफ से वैकेंसी आई हुई है। जूनियर STAFF NURSE की वैकेंसी है। नाम का जूनियर है लेकिन सैलरी बरमार है। नाम का तो जूनियर है लेकिन इसकी जो सैलरी है वो क्या है, बरमार रहने वाली है। जॉब रेफरेंस नंबर आप यहाँ पर देख सकते हो। एप्लीकेशन की जो एंड डेट रहेगी वो 31 जनवरी 2024 तक आप इसका फॉर्म भर पाओगे। ये जो पोस्ट रहेगी टेम्प्रेरी पोस्ट आपकी रहने वाली, कैसी रहने वाली दोस्तों, टेम्प्रेरी रहने वाली है। और इसमें जो नंबर ऑफ पोजीशन है, नंबर ऑफ पोस्ट है, वो 3 पोस्ट इसमें खाली है, जिसमें से एक यू आर के, सॉरी, दो यू आर कैटेगरी की है और एक ओबीसी कैटेगरी की है। यानी कि जो IIT बॉम्बे की तरफ से जो वैकेंसी आई हुई है इसमें 3 पोस्टें टोटल रहेगी, एक ओबीसी की है और 2 यू आर कैटेगरी की है। और इसमें जो IIT बॉम्बे है वो IIT Bombay invite online application form Indian citizen, जो भी इंडियन सिटीजन है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और किस पोस्ट के लिए have requested qualification and experience against 3 vacancy junior staff nurse post to be deployed to be I IIT B hospital on selection, यानी कि IIT बॉम्बे का जो हॉस्पिटल है उसमें 3 पोस्टों की ज़रूरत है और उनकी क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस इन्होंने नीचे दे रखा है, उसके आधार पर देखो क्वालिफिकेशन क्या है। जूनियर STAFF NURSE के लिए जो क्वालिफिकेशन है 10+2, साथ में 3 ईयर का आपके पास जीएनएम का डिप्लोमा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप बीएससी NURSING स्टूडेंट हो, बीएससी NURSING आपने कर रखी है, और बीएससी NURSING के क्या लिखा है इन्होंने, देखो इन्होंने लिखा है इसमें 3 ईयर का एक्सपीरियंस है। जीएनएम वालों को थ्री, 3 साल का एक्सपीरियंस मांगा है और बीएससी NURSING वालों को 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा है। बीएससी NURSING के साथ साथ आपके पास अगर 1 साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर 1 साल का एक्सपीरियंस भी नहीं है तभी आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि इसमें फॉर्म कम आएंगे और आपको मौका मिल सकता है, लेकिन ये एक टेम्प्रेरी वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। जॉब प्रोफाइल क्या रहेगी आपको, handing over and tasking over the admit patient. यहाँ पर जो पेशेंट एडमिट होते हैं उनको हैंडल करना है, उनको देखना है, उनका ट्रीटमेंट करना है, एडमिशन एंड डिस्चार्ज पेशेंट का वो बनाना है, मतलब उसमें काम करना है। Supervise the patient diet, diet patient की डाइट को सुपरवाइज करना है।
Demonstrate and carrying out efficient nurse care, आपको नर्सिंग केयर देनी है। इसके साथ साथ attending round with medical and nursing persons, यानी कि आपको अटेंडिंग करना है, उसको राउंड अटेंडिंग करना है, असिस्ट करना है डॉक्टर को, participate in the help in clinical clinical investigation and procedure, procedure में आपको पार्टिसिपेट करना है। साथ ही साथ demonstrate and carry out pre operative and post operative care of patient, यानी कि पेशेंट की pre operative post operative care भी आपको देनी है। Maintain of patient record, patient का रिकॉर्ड मेंटेन करना है। Follow prescribed rule in case of accident and death of the patient, यानी कि पेशेंट की डेथ हो जाती है या उसका एक्सीडेंट कोई केस होता है तो उनके जो भी रूल है उसको फॉलो आपको करना है। ये इसकी जॉब प्रोफाइल रहने वाली है। इसके अलावा give information and health education to patient and attendants, जो उसके अटेंडेंट्स होते हैं उसको आपको इन्फॉर्मेशन देनी है, सही इन्फॉर्मेशन को देनी है। इंचार्ज को इंटीमेट को सूचना देनी है, साथ ही साथ assist in the ward administration, ward administration को असिस्ट करना है, ये भी आपका काम हो सकता है। मतलब इतने जो तेरह तरह के काम बताए इनमें से कुछ भी आपको ये काम सौंपा जा सकता है, आप वार्ड नर्स के रूप में काम करोगे। पे डिटेल जो आपकी रहेगी पे लेवल सिक्स और पे लेवल सेवन के अकॉर्डिंग होने वाली as per provision of the recruitment rules, यानी कि रिक्रूटमेंट रूल्स में यही लिखा हुआ है कि या तो आप लेवल सिक्स में लगोगे या लेवल सेवन में आप लगने वाले हो। अगर लेवल सिक्स में आप लगते हो तो आपको पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये आपका बेसिक पे रहेगा। लेकिन अगर लेवल सेवन में आप लगते हो तो चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच में आपका बेसिक पे रहने वाला है। ये डिपेंड करेगा किसमें, इसमें आगे और क्या चीज़ लिखी हुई है। Initially appoint on three year contract as at pay level six, अगर आप तीन साल के लिए लगते हो उसके तीन साल तक आपको बेसिक पे जो रहेगा लेवल सिक्स के सिक्स के अकॉर्डिंग कॉन्ट्रैक्ट पे पैंतीस हज़ार चार सौ रहेगा। लेकिन इसके बाद जैसे तीन साल बाद आपको लेवल सेवन के अकॉर्डिंग प्लेस्ड प्लेसमेंट मिल जाएगा। आपकी एज लिमिट बत्तीस होनी चाहिए, बत्तीस साल मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर मांगी है। इसके साथ साथ आपकी जो प्रोसेस रहेगी वो क्या रहने वाली है, application in the response the advertisement advertisement will be scrutiny short list merely fulfil the requirement prescribed, यानी कि इसमें पूरा आपको डॉक्यूमेंट की स्क्रीनिंग होगी, सिलेक्शन प्रोसीजर जो रहेगी आपका एक रिटन टेस्ट होगा, उसी के आधार पर होने वाला है। रिटन टेस्ट आपका इसमें कंडक्ट करवाया जाएगा। इसकी एप्लीकेशन फॉर्म फीस की अगर मैं बात करूं तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस पचास रुपये लगने वाली। एस सी एस टी के कैंडिडेट के लिए इसमें कोई फीस नहीं लगती, लेकिन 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 वो अगर जनरल के लिए अप्लाई करेंगे तो उनको पचास रुपये फीस देनी पड़ेगी जनरल की सीट के लिए। एस सी एस टी कोई सीट नहीं है तो उनको जनरल के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, तो उनको क्या देना पड़ेगा, उनको पचास रुपये देने पड़ेंगे। फीमेल कैंडिडेट कोई सी भी कैटेगरी को उनको कोई भी फॉर्म फीस यहाँ पर नहीं देनी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। इसकी एग्जाम डेट कब आएगी सब कुछ हम बाद में आपको जैसे आएगा एप्लीकेशन का जो और अपडेट आएगी हम चैनल के माध्यम से दे देंगे।
ये पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पर आपको दे दी है। साथ ही साथ इसमें एक डिक्लेरेशन फॉर्म भी भरना है। ये फॉर्म जब आप फॉर्म भरोगे, इसको फिलअप कॉपी पेन निकाल, मतलब कॉपी पेन से पूरा लिख के भर के इसका फोटो खींच के आप फॉर्म भरोगे तो ऑनलाइन वेबसाइट पर अपलोड होगा। इसकी लास्ट डेट जो है इकतीस जनवरी रखी गई है। और जो फॉर्म आप भरोगे, फॉर्म भरने की लिंक मैंने टेलीग्राम पर आपको दे रखी है, IIT staff nurse form apply link, ये लिंक आपको मैंने कंप्लीट दे रखी है। इस लिंक पर आप क्लिक करके अपना फॉर्म भर सकते हो। इसके साथ साथ नीचे आप देखोगे चैनल पर DSSSB ग्रेड ए के ओल्ड पेपर हैं, DSSSB NURSING OFFICER के 2019 वाले सारे पेपर मैंने यहाँ पर अपलोड कर रखे हैं। तो स्टडी विद देव के नाम जो टेलीग्राम चैनल है उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर पेपर नोटिफिकेशन सब कुछ यहाँ पर टाइम से टाइम आपको मिल जाता है। ठीक है, DSSSB के 1507 पोस्टों का नोटिफिकेशन मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया था। तो दोस्तों इस वैकेंसी को अगर आप चाहते हो, अच्छी वैकेंसी IIT बॉम्बे नाम चलता है, आप वहां पर अप्लाई करिए, आपको अच्छा प्रो-, अच्छा वहां पे तीन साल बाद आपको लेवल सेवन के अकॉर्डिंग परमानेंट कर दिया जाएगा। ये वैकेंसी बहुत अच्छी वैकेंसी है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ रखा है, लास्ट डेट आप ध्यान रखना इकतीस तारीख लास्ट डेट है इसकी, इकतीस जनवरी, और इसका नोटिफिकेशन जो आया था दो जनवरी को आया था। लगभग आपको उनतीस दिन फॉर्म भरने के लिए दिए गए हैं। इसमें फॉर्म कम आएंगे तो आपका चांस बन सकता है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है फिर भी आप अप्लाई करिए, फिर भी क्या करिए, अप्लाई करिए, आपको मौका मिल जाएगा। ठीक है, तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी यहाँ देख सकते हो, I I T B dot A C dot in, इस पर जाकर आप इसका नोटिफिकेशन खुद देख सकते हो। इस वेबसाइट को कॉपी कर कर आप पूरा डालोगे तो ये नोटिफिकेशन आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। कोई मैंने फेक नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखाया। हालांकि नोटि मैं एक पोस्ट का ही वीडियो बना देता हूँ, क्यों? ताकि आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, इस वजह से एक पोस्ट दो पोस्ट जो भी आते हैं उनका हमें वीडियो बनाना पड़ता है कि आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। बस चैनल इसलिए आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो हर चीज़ आपको सबसे पहले मिल जाती है। तो दोस्तों अच्छी सैलरी है, अच्छी पोस्ट है, ये तो बेसिक पे है। इनमें आप जो भी सारे अलाउंसेस है गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग, वो सारे रूल इनमें, अ, सारे अलाउंसेस में अगर शामिल हो जाते हैं तो सैलरी अच्छी खासी बन जाती है। अगर सिक्स के अकॉर्डिंग अगर बात करोगे तो आपको IIT बॉम्बे से सैलरी जो मिलेगी सत्तर प्लस सैलरी आपको मिलने वाली है। और अगर इसकी बात करें लेवल सेवन की, तो अगर इसमें फिर आपको पिचहत्तर, पिचहत्तर या फिर अस्सी प्लस सैलरी आपको मिल जाएगी, पर अच्छी सैलरी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, हर कमेंट आपके हम देखते हैं। Take care.